गुड मॉर्निंग स्ट्रेंज आज़ी क्लास में हम पढ़ने वाले हैं मैंच दू डेज विद दियर पोजीशन दिनों को उनके पद के अनुसार मिलाएं जिसतर आपको यहां दिन दिये हुए हैं और यहां पर उनका स्थान दिया हुआ है आपको बताना है कि कौन सा दिन कौन से स्थान पर आता है हफ्ते का कौन सा दिन, वीक का कौन सा डे जैसे सबसे पहले आपके पास हफ्ते में क्या आता है वीक का सबसे पहले डे कौन सा होता है मन डे, मतलब सूम वार सूम वार आपका सबसे पहला दिन होता है मतलब first day, पहला दिन तो आप इस तरह सूम वार को पहले दिन से मिलाएंगे उनका मिलान करेंगे उसके बाद आपके पास आता है मंगल वार, Tuesday, Tuesday कौन सा दिन होता है? दूसरा उसके बाद Wednesday मतलब बुध वार बुध वार कौन सा दिन है? तीसरा इस तरह आप पहले काउंट करोगे कि पहला दिन कौन सा था? सूम वार, मंगल वार, बुध वार और फिर वीर वार मतलब Thursday Thursday आपका कौन सा दिन है? चौथा दिन फोर्थ दे फिर से आप काउंट करोगे सूम वार, मंगल वार, बुध वार, वीर वार फिर आता है शुकर वार शुकर वार आपको कौन सा दे है? पांचवा डे उस दिर आपका छटा डे कौन सा होगा? सैटर डे मतलब शनी वार उसके बाद आखरी दिन कौन सा होता है? जिस दिन आपको छुटी होती है आपकी हॉलिडे होती है सन डे रवी वार ये होता आपका हफ़ते का आखरे दिन सातवा दिन उसके बाद नीचे ये पिक्चर दी हुई है आपको इन सभी पिक्चर्स में कलर भरना है और मुझे फोटो को भेज देना है Thank you and have a nice day